अज़ाइए नमश्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे इस चैनल अल्ट्रा हील होमिपैथी में मैं डॉक्टर आर्थी पाठक और आज मैं आप से चर्चा करूंगी साइन्युसाइटिस के बारे में और उसकी होमिपैथिक ट्रीटमेंट के बारे में हम जानकारी तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल को प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर दीजे ताकि मेरे आने वाले वीडियो नोटिफिकेशन्स आपको रेगुलर्ली मिलते रहें तो दोस्तों सबसे पहले हमारे पर दीज दौनी रहे हैं कि साइनेस क्या है तो एल फोर प्रानेजल शैनेस से इन्वाट इसार्ट फरंटल देदेशन्स इन फरंटल मेरे में लखिशन्स है और यह मेंवारी साइनाइक लोकेशन्स है जानली आपल लिग बिएयर यानि यह एयर फेल्ट रहते हैं और होलो क होती है अगर यह इंफेक्टेड हो जाती है तो इसके अंदर फ्लूड फिल हो जाता है और स्वेलिंग हो जाती है स्वेलिंग हो जाती है और स्वेलिंग हो जाती है तो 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 स्वेलिंग हो जाती है कि जो नोज है वो complete obstruction हो जाता है और nostrils जो हैं वो obstruct हो जाते हैं तो sinusitis associated हो सकता है nasal polyps के साथ और अगर patient को deviated nasal septum है यानि कि जो उसका nasal septum है वो one side deviated है तो उसको sinusitis की जो problem है वो ज्यादा commonly हो सकती है तो कई बार patient को अगर allergic condition है उसको हो यार नहीं उसको recurrent cold यह को राइजा हो जाता है तो उसके बाद sinus attacks उसको allergic tendency या inflammatory response की वजह से उसको sinus attacks जो है रेगुलरली हो सकते हैं तो अब इस case में जो homeopathic medicines बहुत ही effective रहती है और definitely homeopathic treatment है वो patient के लिए जादा beneficial रहता है क्योंकि यह नाकेवल sinus attacks को जड़ से खतम करता है बलकि जो tendency है पेशेंट की रिकरेंट को राइजा की या allergic tendency है पेशेंट की इसको हो homeopathic medicines जड़ से खतम करती है अब हम जानते हैं कि इसके जो symptoms है यानि कि common presentation है patient की वो क्या रहती है तो सबसे पहले में बताया कि patient comes with the complaint of respiratory problems तो उसको सबसे पहले जो breathing है नोज में से breathing है वो complaint रहती है breathing difficulty होती है उसको या तो नोस्ट्रिल एक exercise completely obstructed रहता है या बोथ nostrils are completely obstructed और patient को मुझ से सांस लेना पड़ता है और उसको जो pain है वो frontal sinuses में आनि कि forehead में रह सकता है या उसको root of the nose या bridge of the nose nasal septum जो है वो painful रहता है और cheekbones में swelling अगर कई बार अगर चीक बोल्स में swelling है तो redness भी है और उसको pain pressure feel होता है face में तो जो sensory nerve trigeminal nerve अगर वो involved होती है तो patient को one side जो है neuralgia face में वो feel होता है nerve pain जो है वो feel होता है तो यह constant जो complaints है वो patient की रहती है कई बार post nasal discharge है यानि कि जो नाब के थूप पीछे गले में बलगम गिरता है यह patient की जो most common complaint रहती है उसके साथ patient को sinus headaches जो है वो complete जो कई बार recurrence होती रहती है वो sinus headaches रहते हैं उसको और patient को fever or weakness भी रहता है कई बार अगर उसको बहुत जादा sinus affected रहती है और बहुत जादा weakness की problem उसको हो सकती है अब हम जानते हैं कि कौन-कौन से होमिपैथिक medicines है जो इसको sinusitis को क्योर करने में helpful हो सकती है उसमें सबसे पहले top medicine आ जाती है काली बाइब क्रोमिकम अब काली बाइब क्रोमिकम के indications है frontal sinus affected और pain at the root of the nose उसमें pain or pressure यानि कि गरम से और उसको प्रेशर अप्लाई करने से frontal sinus में उसको आराम मिलता है इस तरीके से उसको प्रेशर से अगर अप्लाई करता है तो उसको relief मिलता है उसके इसाथ साथ जो पेशन्ट का जो नेजल डिस्चार्ज है यानि कि थिक डिस्चार्ज है और ऐसा चिप चिपा थिक डिस्चार्ज अगर उस पेशन्ट को रहता है तो काली बाइब क्रोमिकम उसको इंडीकेटेड रहती है और वो यूसफुल हो सकती है पेशन्ट को क्योर करने लिए next medicine आ जाती है काली आगडटम में क्या है discharge उसका characteristic है एक्रिट discharge है और वाटरी डिस्चार्ज फ्रम दो नोज तो अगर पेशिंट को frontal sinuses involved है और थिक और वाटरी एक्रिट discharge है दो नोज में से और उसके साथ उसको प्रेशर और पेन के सिंटम्स है तो उसको काली आइडिटम एक अच्छी िमेडिसन हो सकती है पेशिंटको क्योर करने लिए नेग्स मेडिसन आजाती है काली नाइट्रिकम अगर पेशिंट को right added frontal sinuses involved और right side neurogia AIizing face में नर्फ पेइन है तो उसको kalinin ईट्रिकम एक beneficial medicine हो सकती है और अगर पेशिंट को left side में है left side of the face में और उसको आइज में और उसमें जॉव में रेडिये टो रहा है लेफ्ट साइड में और टीथ में हो रहा है तो स्पाइज जीलिया एक बेनिफीशल मेडिसन हो सकती है पेशिंट के लिए अब नेक्स अजाती है आरसेनिकम आर्शेनिकम अल्बम के भी इंडिकेशन हैं वाटरी डिसचा रहता है continuously उसके साथ पीवर और उसको वीकनेस के सिंटम्स रहते हैं और अब नेक्स मेडिसन आ जाती है मर्क आइटम फ्लेवस अब मर्क आइटम फ्लेवस में क्या है पेशेंट को अब नेक्स बात करते हैं आडम की तो आडम जो है वह एक्यूट साइटम की केसे में इंपोर्टेंट मैडिसन हो सकती है इसमें क्या है इंफ्लेवस गेंस स साइटम्स आ जाते हैं की एक्यूट साइनूसानोसेटेस कंप्लेषा दिए पीवर रहे गा पयासेंट को और अटमेजल डिस्चब्स होगा वीट रिश्चार्ज हो सब्से उनेक्स मेडिशन नेक्स मेडिसन आ जाती है वह है हमारी अग्स सिलीशा अग प्रिक्वेंटली इंडिकेटेटट रहती हैं साइनुसाइटिस के केसिज में और यह पेशन्ट को कम्प्लिट रिकवरी में और क्योर करने में हैल्प्फुल रहती हैं तो हमने पेशन्ट के बारे में ने जाना और साइनुसाइटिस की जो मेन जो प्रॉब्लम रहती है पेशेंट को उनके बारे में हमने जाना और कैसे हमने हुमेपैथिक मेडिसेंट को डिफ्रेंशेट किया थ्रूदा सिम्टम अटालोजी ऑफ दा पेशेंट तो यह इंपोर्टन यह रहता है हुमेपैथि में कि जो मेडिसेंस लेनी चाहिए तो इसलिए इंपोर्टन है कि अपने डिटेल जो केस अनलीसिस है वो अपने फिजिसेंट शेयर करें और उसके बाद ही आप मेडिसन लें वही पेशेंट को क्यों करने में हेल्फुल रहती है तो होमेपैथि डेफिनेटली एक बैटर ऑप्शन है पेशेंट को treatment sinusitis के cases के लिए और वो पेशेंट को क्यों करने में हेल्फुल कंपीट क्यों क्यों करने में हेल्फुल रहती है तो अगर आपको यह मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे इस चैनल को प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर दीजे थैंक्स फॉर वाचिंग पाइ, टेकेर